Welcome back students, मैं हूं नीलेश कुशवाहा और हम पढ़ रहे हैं क्लास टेंथ साइंस का chapter five, our environment energy flow in the ecosystem. Students, previous के वीडियो में हमने इन्वायरमेंट से रिलेटेड कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश किया था, जिसमें हमने एबायोटिक फैक्टर, बायोटिक फैक्टर्स या एबायोटिक कंपोनेंट और बायोटिक कंपोनेंट को समझने की कोशिश किया, ठीक है। और भी काफ़ी सारी चीज़ों को हमने वहाँ पर देखा, हमने फूड वेब्स, फूड चैन, ठीक है, इनको समझने की कोशिश किया। इन सभी को अभी हमको और भी डिटेल्स में पढ़ना है, ठीक है। आज का जो हमारा टॉपिक है वह है मीनिंग ऑफ एन ecosystem, ठीक है। इसमें हम ecosystem को और क्लियरली समझने की कोशिश करेंगे। ecosystem का डेफिनेशन क्या होता है, ठीक है, इस ये भी हम यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। हमने ecosystem को प्रीवियस के वीडियो में समझा था और हमने देखा था कि जितने भी टाइप्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं वह अपने इन्वायरमेंट से क्या करते हैं, इंटरेक्शन करते हैं, ठीक है। और इस इंटरेक्शन से क्या होता है कि वहाँ पर एक वर्किंग सिस्टम डेवलप हुआ करता है और उसी वर्किंग सिस्टम को हम क्या कहते हैं, ecosystem कहते हैं। चलिए इसको और डिटेल से समझते हैं। A self-coordinated system developed in an ecosystem which we call as ecosystem due to the interrelationship of environmental components. तो देखिए होता क्या है कि इन्वायरमेंटल जितने कंपोनेंट्स हैं, ठीक है, इनके इंटर रिलेशनशिप के कारण, ठीक है, इन्वायरमेंटल जो कंपोनेंट्स हैं इनके इंटर रिलेशनशिप के कारण एक सेल्फ कोऑर्डिनेटेड सिस्टम डेवलप होता है, ठीक है। इन्वायरमेंटल कंपोनेंट्स के इंटर रिलेशनशिप के कारण एक सेल्फ कोऑर्डिनेटेड सिस्टम डेवलप होता है और इसी से सिस्टम को हम ecosystem कहते हैं। Okay, the word ecosystem was first used in the year 1935 by an environmentalist named A G Tansley. तो स्टूडेंट्स, इसको हमने प्रीवियस वीडियो में भी डिस्कस किया था कि जो टैंसले थे, ए जी टैंसले, इन्होंने अ, 1935 में फर्स्ट टाइम ecosystem वर्ड को यूज़ किया था, ठीक है। According to him, the interrelationship of biotic and abiotic components in an envi-, environment forms a system of continuous exchanges of, exchange of nutrient, energy, etcetera. देखिए, इनके अनुसार, ए जी टैंसले के अनुसार, जो इन्वायरमेंट के बायोटिक एंड एबायोटिक जो कंपोनेंट्स होते हैं, ठीक है, इनके इंटर रिलेशनशिप से, ठीक है, इनके इंटर रिलेशनशिप से बायोटिक एंड एबायोटिक कंपोनेंट्स को आपको पता है ना, ठीक है, हमने डिस्कस किया हुआ है। तो बायोटिक एंड एबायोटिक कंपोनेंट्स के इंटर रिलेशनशिप से होता क्या है कि एक सिस्टम डेवलप हो जाता है, ठीक है, और इसी सिस्टम को हम ecosystem कहते हैं, ठीक है। और इस ecosystem में continuous exchange of nutrients energy, ठीक है, और यहाँ पर क्या होती है कि ecosystem में क-, जो न्यूट्रिएंट एनर्जी वगैरह है इनका एक्सचेंज होता रहता है। By collecting, comparing and analyzing data collected of different parameters in the environment, we can predict and find out the effect of certain specific parameters on the environment. अब देखिए क्या कह रहा है कि इन्वायरमेंट में डिफरेंट पैरामीटर के, ठीक है, कलेक्ट किए गए डेटा को, इन्वायरमेंट में डिफरेंट जो पैरामीटर्स हैं, ठीक है, इनके कलेक्ट किए गए डेटा को कंपेयर एंड एनालाइज करके हम इन्वायरमेंट पर कुछ स्पेसिफिक पैरामीटर के इफेक्ट का, अ, अनुमान, ठीक है, अनुमान लगा सकते हैं और इनको पता कर सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि देखिए इन्वायरमेंट में, अ, डिफरेंट क्या है पैरामीटर्स, मतलब अलग-अलग, ठीक है, पैरामीटर्स के हिसाब से क्या किए हमने डेटा कलेक्ट किया और डेटा कलेक्ट करने के बाद क्या है जितने भी टाइप्स के हमको डेटा मिले हैं, ठीक है, उनको हम आपस में कंपेयर करें, ठीक है, उनको एनालाइज करें, मतलब उनका विश्लेषण करके हम इन्वायरमेंट पर, ठीक है, इन्वायरमेंट पर कुछ स्पेसिफिक इफेक्ट का, ठीक है, इन्वायरमेंट पर जैसे कोई इफेक्ट पड़ने वाला है उनका सबका क्या कर सकते हैं, भविष्यवाणी हम पहले ही कर सकते हैं, ठीक है, ऐसा कहना, कहना चाह रहा है। Thus, the study of the interrelationship based mainly on exchange of nutrient and energy between biotic and abiotic components in the study of an environmental, uh, system or in short ecosystem. इस प्रकार देखिए हम ecosystem की स्टडी किसे कहेंगे यह समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए किसी इन्वायरमेंट में, ठीक है, किसी इन्वायरमेंट में बायोटिक एंड एबायोटिक कंपोनेंट्स, ठीक है, किसी इन्वायरमेंट में बायोटिक एंड एबायोटिक कंपोनेंट्स के इंटर रिलेशनशिप की स्टडी, ठीक है, और यह स्टडी जो है वो किस पर बेस्ड होगी, जो बेस्ड हो मेनली न्यूट्रिएंट एंड एनर्जी के एक्सचेंजेस पे, ठीक है, मतलब इन्वायरमेंट में बायोटिक एंड एबायोटिक कंपोनेंट्स के रिलेशनशिप की स्टडी करना, और वो भी किस पर बेस्ड हो, ऐसी स्टडी किस पर बेस्ड हो, तो exchange of nutrient and energy, ठीक है, जो स्टडी न्यूट्रिएंट्स एंड एनर्जी के, अ, एक्सचेंज पर बेस्ड हो, ठीक है, ऐसी स्टडी को हम क्या कहेंगे, ecosystem कहेंगे या ecosystem की स्टडी कहेंगे।
It is not by any means essential for condition to remain same in a particular ecosystem. Conditions in an ecosystem undergo continuous change due to diverse natural phenomena. Human intervention, ठीक है, cause severe change in environmental conditions in an ecosystem. अब देखिए कि यह आवश्यक नहीं होता, ठीक है, कि यह व्यवस्था एक निरंतर एक जैसी बनी रहे। मतलब ये कि किसी पार्टिकुलर ecosystem की कंडीशन हमेशा एक जैसी ही बनी रहे, यह आवश्यक नहीं होता, ठीक है। होता क्या है कि कई टाइप्स के नेचुरल जो फिनो फिनोमिना होते हैं, ठीक है, मतलब नेचुरल कई टाइप की आपदाएँ वगैरह होती है, या फिर जैसे ह्यूमन इंटरवेंशन वगैरह हो गया, तो इनके कारण होता क्या है कि कोई जो ecosystem है वह टाइम टाइम पर चेंज होते रहता है, ठीक है। वही लिखा है कि इस ecosystem undergo continuous change due to diverse natural phenomena, ठीक है। तो नेचुरल फिनोमिना के कारण भी यह टाइम टू टाइम चेंज होता रहता है। इसके अलावा ह्यूमन इंटरवेंशन मतलब जो मानवीय जो हस्तक्षेप वगैरह होते हैं, ठीक है, जैसे नेचर में या जैसे पेड़ों वगैरह की कटाई वगैरह हो गई, ठीक है, डिफॉरेस्टेशन वगैरह, ठीक है, तो इन सब के कारण भी क्या होता है कि ecosystem, मतलब एक पार्टिकुलर ecosystem में टाइम टाइम पे चेंज होते रहते हैं, वो हमेशा एक जैसे नहीं रहता या उसकी कंडीशन हमेशा एक जैसे नहीं बनी रहती। We can study the ecosystem of diverse area of the environment like a tree, garden, farm, forest, ठीक है। अब देखिए कि हम ecosystem की जो स्टडी है वो काफ़ी डाइवर्स एरिया में हम कर सकते हैं। जैसे देखिए, एक ट्री में, ठीक है, एक ट्री का, एक पेड़ का अपना खुद का ecosystem होता है, ठीक है। एक गार्डन में हम वहाँ का ecosystem देख सकते हैं, फार्म में ecosystem देख सकते हैं, ठीक है, और जैसे फॉरेस्ट में, ठीक है, जंगल वगैरह में हम उसका वहाँ ecosystem देख सकते हैं। तो ecosystem की स्टडी जो है हम ये डिफरेंट टाइप्स के एरियाज़ में हम कर सकते हैं, जैसे ट्री, गार्डन, फार्म हो गया, फॉरेस्ट हो गया। Okay, the habitat of Kani Machhri of Kutumsar caves would be an ecosystem study if we make an attempt to study the relationship of biotic and abiotic factors of the habitat. देखिए स्टूडेंट्स, हमने कानी मछली, ठीक है, कानी मछली के हैबिटेट के बारे में, ठीक है, जो कुटुमसर के केव्स होते हैं इनके बारे में पढ़ा हुआ है, ठीक है, नाइन्थ का भी मतलब क्लासेस में हमने पढ़ा हुआ है और अभी भी हमने प्रीवियस वीडियो में इसको डिस्कस किए थे। तो अब देखिए कि कानी मछली का जो हैबिटेट है वह कुटुमसर केव है, ठीक है, तो इसकी जो स्टडी है उसको हम ecosystem की स्टडी कब कहेंगे, इसको हमको समझना है, ठीक है। तो देखिए होगा क्या कि जब केव्स के जितने भी बायोटिक एंड एबायोटिक कंपोनेंट है, ठीक है, कि जब केव, ठीक है, उस केव के, उस गुफा के जितने भी बायोटिक एंड एबायोटिक कंपोनेंट्स हैं, इनके बीच के इंटर रिलेशनशिप के आधार पर, ठीक है, इनके बीच में जित जो भी इंटर रिलेशनशिप है इसके आधार पर, अ, कानी मछली के हैबिटेट का जब हम स्टडी करेंगे तब हम इसको क्या कहेंगे, ecosystem की स्टडी कहेंगे, ठीक है। मतलब क्या कि कानी मछली के जो हैबिटेट है वह क्या है, कुटुमसर का केव है, ठीक है। तो कुटुमसर केव में जितने भी बायोटिक एंड एबायोटिक कंपोनेंट्स हैं इनके इंटर रिलेशनशिप को, ठीक है, मतलब इन्हीं के आधार पर जब उस हैबिटेट का हम स्टडी करेंगे तब हम इसको एक ecosystem की स्टडी कहेंगे। Okay, an example of a large ecosystem would be an ocean, ठीक है, while a small one that of a shell. अब देखिए क्या कि एक लार्ज ecosystem, इसको आप नोट भी कर सकते हैं, ठीक है, कुछ चीज़ यहाँ पे नोट करने लायक है, जैसे देखिए यहाँ पे डेफिनेशन हमको स्टार्ट में ही मिला था, ठीक है, ecosystem का डेफिनेशन था, इसको आप नोट कर लीजिए, ठीक है। अ, किसने यूज़ किया था सबसे पहले, तो 1935 में एजी टैंसले ने इसको यूज़ किया था, तो ये भी आप यूज़ मतलब इसको नोट कर सकते हैं, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, एजी टैंसले। इसके बाद देखिए कि एक लार्ज ecosystem कौन सा होगा, तो ओशन का, ठीक है, एक समुद्र का जो ecosystem होता है एक बड़ा ecosystem का एग्जाम्पल है, ठीक। और जबकि एक स्मॉल ecosystem का एग्जाम्पल क्या होगा आपका, cell. There are several microorganisms in a cell like bacteria, virus, etc. that are present in the cellular environment. अब देखिए कि जो सेल के अंदर जो सेलुलर, सेलुलर जो इन्वायरमेंट होता है उसमें क्या है, डिफरेंट टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जैसे देखिए आपका, अ, बैक्टीरिया हो गया, वायरस हो गया, ये सब प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। तो एक सेल के अंदर भी उसका अपना खुद का ecosystem होता है, ठीक है, ये भी एक, अ, ecosystem का एग्जाम्पल है। हमने देखा ना कि स्मॉलेस्ट यहाँ पे, ठीक है, एक स्मॉल ecosystem में भी सेल आता है, तो सेल के अंदर भी डिफरेंट टाइप के बैक्टीरिया, वायरस वगैरह हो सकते हैं, ठीक है। तो इनका भी वहाँ पे, अ, इंट्रैक्शन होगा बायोटिक एबायोटिक फैक्टर्स वगैरह में, ठीक है। तो ये भी एक क्या है, एग्जाम्पल हो जाएगा ecosystem का। चलिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर do you know करके कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसको हम देखते हैं यहाँ पे, इसमें कुछ नोट करने वाली भी चीज़ें हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ों को यहाँ पे हम डिस्कस कर लेते हैं। अ, यहाँ पे देखिए एस यहाँ पे मिस्टेक है, आप एस कर लेंगे एन के बाद, ठीक है, ये होगा आपका अर्नस्ट होगा, ठीक है। Ernst Haeckel had first used the term ecology to represent the study of nature as an order similar to that of home.
देखिए ये जो साइंटिस्ट थे, ठीक है, अर्नस्ट हिकल, इन्होंने इकोलॉजी शब्द का, ठीक है, या इकोलो-, इकोलॉजी जो वर्ड है, इकोलॉजी वर्ड का प्रयोग, ठीक है, नेचर को एक होम की व्यवस्था के रूप में समझाने के लिए किया, ठीक है। मतलब इन्होंने नेचर को, अ, एक क्या है, घर की व्यवस्था, ठीक है, या एक होम की व्यवस्था के रूप में समझाने के लिए किया। मतलब इन्होंने इकोलॉजी को, ठीक है, एक होम की व्यवस्था, जैसे घर में एक व्यवस्था होती है वैसे इकोलॉजी में भी व्यवस्था होती है, ठीक है, इस टाइप से इन्होंने समझाने का कोशिश किया। The literal meaning of the term eco in Greek is house and logos is study. ठीक है, अब देखिए क्या कि इकोलॉजी का यहाँ पे मीनिंग दिया हुआ है, ठीक है। इकोलॉजी जो है वह टू वर्ड्स से मिलके बनी है, ठीक है। एक कौन सा, इको हो गया आपका, और दूसरा क्या हो गया, लोगस हो गया, ठीक है, इको एंड लोगोस, ठीक है। मतलब ग्रीक वर्ड में अगर हम देखें तो इको का मतलब क्या होगा यहाँ पे, ग्रीक में क्या होता है, हाउस होता है, ठीक है। एंड लोगोस का मतलब क्या होगा यहाँ पे, स्टडीज होता है। मतलब क्या हुआ कि घर की स्टडी, ठीक है। इस प्रकार से इकोलॉजी, जैसे अभी हमने देखा ना कि अर्नस्ट हिकल जो थे, इन्होंने क्या किया था कि इकोलॉजी की स्टडी को एक मतलब घर की व्यवस्था टाइप का बताया था, ठीक है। तो यहाँ पे भी देखिए कि अग-, अगर हम ग्रीक में देखें तो इको और लोगस मतलब घर की स्टडी हो गया, ठीक है, house and study. The definition of ecology was extended in the year 1869 to the study of mutual, uh, interdependence between plant and animal as well as with their environment. अब देखिए कि हुआ क्या कि 1869 में इन्होंने क्या किया, ठीक है, इन्होंने मतलब बात किसकी चल रही है, हिकल की चल रही है, ठीक है। तो 1869 में इन्होंने क्या किया कि जो इकोलॉजी का जो डेफिनेशन है ना उसको और अधिक एक्सटेंड करके, ठीक है, और अधिक विस्तृत करके इन्होंने डिफाइन किया वहाँ पे, ठीक है। तो इसके हिसाब से क्या हुआ होगा, देखिए इन्होंने और जो एक्सटेंड किया है इसके हिसाब से कि प्लांट एंड एनिमल, ठीक है, मतलब पौधे एंड जंतु, ठीक है, प्लांट एंड एनिमल का एक दूसरे से, ठीक है, प्लांट एंड एनिमल का एक दूसरे से तथा उनके इन्वायरमेंट से, ठीक है, मतलब इकोलॉजी क्या है कि प्लांट एंड एनिमल का एक दूसरे से तथा उनके इन्वायरमेंट से, ठीक है, इन्वायरमेंट से जो इंटरडिपेंडेंस है, ठीक है, उसी को हम क्या कहेंगे, ecosystem कहेंगे। मतलब कि, अ, प्लांट, मतलब देखिए क्या कि इकोलॉजी जो है वह प्लांट एंड एनिमल का एक दूसरे से तथा उनके इन्वायरमेंट से इंटर रिलेशनशिप का अध्ययन है। ओके, Ecology is thus a scientific study of identifying interrelationship among organisms along with the along with that of their environment. ठीक है, इस प्रकार यदि हम देखें तो इकोलॉजी क्या है, इस प्रकार इकोलॉजी साइंटिफिक स्टडी है जितने भी अमंग ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, अमंग ऑर्गेनिज्म के बीच का इंटर रिलेशनशिप, ठीक है, उनके बीच भी और उनका जो है उनके इन्वायरमेंट से भी, मतलब ऑर्गेनिज्म का, ठीक है, ऑर्गेनिज्म का उनके एक दूसरे के बीच में जो इंटर रिलेशनशिप है, ठीक है, और उसके साथ साथ उनका जो इन्वायरमेंट के साथ जो इंटर रिलेशनशिप है, उन्हीं की साइंटिफिक स्टडी को हम क्या कहेंगे, इकोलॉजी कहेंगे। ठीक है, डिफरेंट टाइप के डेफिनेशन हमको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। Interrelationship could be related to food and feeding habits, reproductive behavior, parasitism, effect of environment on life cycles, etc. These and several others have been studied over time to understand more about interrelationships. अब देखिए कि इंटर रिलेशनशिप को समझने के लिए जो साइंटिस्ट वगैरह होते हैं वह इन जो ऑर्गेनिज्म के बीच में, ठीक है, आपस का जो उनका इंटर रिलेशनशिप है या उनके इन्वायरमेंट से क्या इंटर रिलेशनशिप है, मतलब वही हो गया कि इकोलॉजी हो गया। ठीक है, इकोलॉजी का डेफिनेशन भी तो यही था ना कि ऑर्गेनिज्म के बीच में जो इंटर रिलेशनशिप है और उनका उन ऑर्गेनिज्म का इन्वायरमेंट से क्या इंटर रिलेशनशिप है। तो इनको समझने के लिए जो साइंटिस्ट वगैरह हैं वो क्या, वह क्या करते हैं, देखिए कि यह क्या करते हैं कि ऑर्गेनिज्म वगैरह का फीडिंग हैबिट्स, ठीक है, फीडिंग हैबिट्स वगैरह, उनका रिप्रोडक्टिव बिहेवियर, उनका पैरासिटिज्म, ठीक है, इन सभी का, या फिर उनका बोलना चाहिए कि हमारा जो लाइफ साइकिल हो गया, ठीक, तो ऑर्गेनिज्म की feeding habits, reproductive behaviour, parasitism, उनके लाइफ साइकिल का ये टाइम टाइम पे क्या करते हैं, ऑब्जर्वेशन करते हैं, ठीक है, और उनकी स्टडी भी करते रहते हैं, जिससे वो इस इंटर रिलेशनशिप को काफ़ी क्लियरली समझ पाएँ। तो स्टूडेंट्स, आज हमने इकोलॉजी के मीनिंग को और बेहतर तरीके से समझने की कोशिश किया। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ecosystem of a rice farm, ठीक है, हम एक ecosystem देखेंगे राइस फार्म का कि राइस फार्म में किस टाइप का ecosystem प्रेजेंट है, ठीक है, वहाँ पे हम फूड वेब राइस फार्म में जो प्रेजेंट होगा, ठीक है, फूड वेब, फूड चैन, उस पर सब डिस्कस करेंगे। तो आज जो भी चीज़ें मैंने आपको नोट करने को कही उन सबको आपको नोट करना है, ठीक है। फिर हम चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.